ये किताब ना मैंने पिछले साल पढ़ी थी और अब मैं चाहता हूँ कि इस किताब को एक बार फिर से पढ़ना, लेकिन पूरी किताब पढ़ने का मेरा मन नहीं है। इसीलिए आज मैंने एक ऐसी वेबसाइट ढूंढी है जो इस किताब से बात करेगी। हाँ जी, बिल्कुल आपने सही सुना, इस किताब से बात करेगी और इसके साथ साथ मैं इससे जो क्वेश्चन पूछूँगा उसका जवाब भी देगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है निष्काम भाटिया और इस चैनल के ऊपर आपको टेक और फोटोग्राफी से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोज़ देखने को मिल जाएंगी। सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि ऐसी और बहुत सी इंपॉर्टेंट और यूज़फुल वेबसाइट्स मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। बिना देरी के शुरू करते हैं, सीधा उस वेबसाइट पर चलते हैं और आपको जादू दिखाता हूं मैं। तो दोस्तों ये है वो वेबसाइट, इसका नाम है talking P D F dot I O. इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। अब सबसे पहली चीज़ हमें क्या करनी है, इस वेबसाइट के अंदर एक अकाउंट बनाना है जो कि मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है। आप कैसे बनाओगे, यहाँ पर गेट स्टार्टेड फॉर फ्री पे जैसे ही क्लिक करोगे आपका अकाउंट यहाँ पर बन जाएगा। अब मेरा ऑलरेडी बना हुआ है तो मैंने लॉगिन हो चुका हूँ मैं ऑलरेडी। और उसके बाद में यहाँ पर मैंने ऑलरेडी अपलोड भी कर रखी है, लेकिन हम मैं आपको इस ट्यूटोरियल को दिखाने के लिए इस चीज़ को मैं डिलीट कर दूंगा, इस बुक को। ठीक है, यहाँ से डिलीट कर देते हैं, वीडियो डिलीटेड सक्सेसफुली। तो भाई अब शुरू करते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस। यहाँ पर ये कह रहे हैं अपलोड सोर्स फाइल और यहाँ पर हम लोग अपलोड करेंगे पीडीएफ इस बुक का। आप कोई भी पीडीएफ अपलोड कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि इसी बुक को रीड करेगा ये। आपने कोई इनवॉइस रीड करवाना है, आपने आपके पास में कोई बड़ा सारा पीडीएफ का कॉन्ट्रैक्ट आता है उसको रीड करवाना है, कोई प्रपोजल आता है बड़ा सारा, तो जो पीडीएफ डॉक्यूमेंट्स होते हैं ना उसको स्क्रॉल कर करके पढ़ना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ये वाली वेबसाइट उस चीज़ को बहुत आसान बना देगी। लेकिन क्योंकि हम लोग इस देखने वाले हैं इस बुक को कैसे रीड किया जाए, तो वो वाला प्रोसेस मैं आपको दिखाता हूँ। अपलोड योर सोर्स फाइल पर क्लिक करेंगे और मैंने बुक्स रखी हुई हैं यहाँ पर, और ये जो बुक है इसका नाम है कॉन्टेजियस। इस पर मैं क्लिक करके इसको कर दूंगा अपलोड। अभी थोड़ा समय लेगी अपलोड होने में। और यहाँ पर देखो लिखा हुआ आ गया गेटिंग डेटा फ्रॉम पीडीएफ, यानी कि पीडीएफ अपलोड हो चुकी है सक्सेसफुल। और अब यहाँ पर आ रहा है transcribing transcribing and training, please wait, estimated second estimated time 161.7 seconds. यानी कि अभी इस वेबसाइट ने बुक से सीखना शुरू कर दिया है। एक एक पन्ने पलट के बुक के ये देख रहा है, एक एक चीज़ पढ़ रहा है, और ये इतना तेज़ी से काम होता है क्योंकि ऑब्वियसली artificial intelligence का यूज़ हो रहा है यहाँ पर, तो वो काफ़ी तेज़ होता है हर चीज़ को पढ़ने में और सीखने में। इस प्रोसेस को जल्दी से तेज़ कर देते हैं ताकि हमारा और आपका दोनों का टाइम बचे। लो भाई, इसने तकरीबन लिए तीन से चार मिनट और इस पूरी बुक को पढ़ दिया। अब हमारे सामने क्या आया है, लेफ्ट साइड में तो मेरे पास में बुक है जो पीडीएफ में मैंने अपलोड करी थी, वो एज इट इज़ हमें यहाँ पर दिख रही है। ठीक है, अब यहाँ पर राइट साइड में कमाल की चीज़ है, यहाँ पर एक चैट बॉक्स आया है, इसमें मैं कुछ भी टाइप करूँगा, इससे पूछूंगा तो इसका ये आंसर देगा। तो सबसे पहले तो हम इससे एक छोटी सी समरी पूछते हैं, देखते हैं इसका क्या आंसर देता है ये। Short summary of this book. देखते हैं जवाब दे पाता है या नहीं दे पाता। अब क्योंकि मैंने एक बुक पढ़ी है तो मैं आपको बता पाऊँगा कि ये सही है या नहीं। तो इसने क्या जवाब दिया? The book explore the underlying psychology and sociology process behind the science of social transmission, बिल्कुल सही। It discusses why certain things behaviours, हाँ जी, तो भैया समरी तो इसने बिल्कुल सही दे दी है अभी तक, लेकिन क्या और अच्छे से जवाब दे पाएगा चीज़ों का ये? इसके अंदर एक चैप्टर है, मैं देखकर बताता हूँ आपको, उसका नाम है ट्रिगर्स वाला दूसरा चैप्टर है। अब क्या इस ट्रिगर्स वाले चैप्टर के बारे में कुछ जानकारी दे सकता है? पूछते हैं इससे। Tell me more about triggers, let's see क्या जवाब देता है इसका। Triggers in the context of book refer to stimuli that prompt people to think about related to things और आइडियाज। भाई इसने जवाब तो सही दिए हैं, पॉज करके आप भी इसको पढ़ लेना अच्छे से। When something is top of the mind. All right, अब कुछ और अटपटा सा सवाल पूछते हैं। हम इसको बोलते हैं एक्सप्लेन सोशल करेंसी, लेकिन लैंग्वेज दूसरी पूछते हैं इससे। लैंग्वेज भी तो अगर मान लो मुझे इंग्लिश नहीं समझ आती है, हिंदी में अगर मैं जानना चाहता हूँ तो क्या ये इसको हिंदी में बता सकता है? इंग्लिश की बुक को हिंदी में कन्वर्ट करके देखते हैं इन हिंदी। मेरे ख्याल से नहीं बता पाएगा ये, क्योंकि चैट जीपीटी होता तो बता देता, बट इसमें देखना पड़ेगा ये बता पाएगा या नहीं। ढूंढ ही रहा है अभी तक तो, अभी तक तो हुआ नहीं है, एक मिनट हो गया है, क्योंकि वो जितने फास्ट ऊपर वाले आंसर्स दिए थे उतने फास्ट भी इसको नीचे वाले देने चाहिए थे, बट शायद ये उसको कन्वर्ट करके कहीं से ला रहा हो, ट्रांसलेट करके कहीं से ला रहा हो, देखना पड़ेगा। नहीं भाई मुझे नहीं लगता ये इसका जवाब दे पाएगा। इसका अल्टरनेट तरीका बताऊंगा, वीडियो देखते रहना पूरी। लेकिन अभी है ना, इससे हम एक और मुश्किल सा सवाल पूछते हैं। हिंदी में तो ये जवाब नहीं दे पा रहा है, ये तो चलो चीज़ क्लियर हो गई है, लेकिन इसका एक और, इससे हम मुश्किल सवाल पूछते हैं थोड़ा। मैं किताब में से ना कोई, जैसे मान लो ये वाला चैप्टर है, जैसे ट्रिगर्स वाला चैप्टर है, अब इसके अंदर से मैं ये वाली चीज़ पूछता हूँ इससे, buzzing for buzzing for buzz agent, इसी वाली लाइन पूछता हूँ मैं, इसका मतलब बता क्या है। अब देखते हैं कि क्या इस पैराग्राफ में से ये एग्जाम्पल्स उठा पाता है या नहीं उठा पाता। तो मैं जैसे यहाँ पर लिखता हूँ buzzing for buzz agent, agent explain this. अगर पूरी किताब पढ़ी है तो इसका आंसर तो दे देगा ये, देखते हैं अब दे पाता है या नहीं दे पाता है। यार अभी तो ये पुराने वाला ही ढूंढने में लगा हुआ है, क्या कर रहा है भाई ये इसको। ओ दे दिया, दे दिया, वेट, दे दिया, दे दिया, hold. BzzAgent is a company founded by Dave that aims to generate. बिल्कुल भाई, बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब दिया इसने, जैसा किताब में लिखा हुआ है वैसा ही जवाब दिया है। अब देखो मेरे को इस चीज़ को ढूंढने के लिए भी कितना सारा पेज पलटना पड़ रहा है, 61 पेज पे लिखा है। इसको देख लो स्क्रीन पे जो आ रहा है, और ये किताब मैं आपके सामने रख रहा हूँ, इसको देख लो। तो भैया एक चीज़ तो तय है, ये आपके डॉक्यूमेंट्स पढ़ता है और इसके साथ साथ उन डॉक्यूमेंट्स को पढ़कर जो आप इससे सवाल पूछोगे उनका जवाब भी दे देता है। बहुत ही यूजफुल वेबसाइट है, फिर से देख लो talking P D F dot I O. अब मैंने आपको बताना है कि अगर आपको इस चीज़ को कन्वर्ट करना है हिंदी में, पहला तरीका तो देखो है ही जो आपका गूगल ट्रांसलेट का है, इसको डायरेक्टली आप कॉपी पेस्ट कर सकते हो गूगल ट्रांसलेट के अंदर। दूसरा तरीका हम चैट जीपीटी से पूछ के देखते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको पेस्ट करता हूँ जो हमने कॉपी किया था। उसके बाद में मैं यहाँ पर ना नीचे लिखता हूँ कि explain the above paragraph in Hindi, और यहाँ पे लिखता हूँ स्टेप बाय स्टेप, ताकि इजीली समझ आए, पूरा पैराग्राफ पढ़ने में टाइम जाएगा ना। एंटर, देखते हैं। हम्म, हाँ भैया ये तो दे रहा है हिंदी में हमें, लेकिन स्टेप बाय स्टेप क्यों नहीं दे रहा ये? I want step by step explanation in form of list in Hindi. अब देगा, अब देगा। लिस्ट नहीं बोला था ना हमने इसको पहले, इसको हमने सीधा बोला स्टेप बाय स्टेप आंसर दे इसका। अब हमने इसको बोल दिया लिस्ट बना के दे तू। अब एक एक लिस्ट बना के दे रहा है। आ, क्या मतलब होता है इसका और क्या क्या होते हैं। थोड़ा सा मेरा इंटरनेट मेरे ख्याल से स्लो चल रहा है यहाँ पर, या चैट जीपीटी का सर्वर डाउन है, दोनों में से एक चीज़ है। तो आप समझ चुके हो मुद्दा मेन क्या है कि ये आपके सवालों के जवाब दे देगा ये वाला वेबसाइट। हिंदी में ट्रांसलेट करवा सकते हो चैट जीपीटी से और स्टेप बाय स्टेप समझ सकते हो। कुल मिलाकर अंग्रेजी की किताब है या किसी भी लैंग्वेज की किताब है जिसको आप पढ़ना नहीं जानते, समझ नहीं आ रहा है, यहाँ से बड़ी इजीली समझ सकते हो। ये था मुद्दा इस वीडियो का। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।